हेलो दोस्तों, welcome back to sindhi rasoi। ये देखो दोस्तों, कितनी गजब की लग रही है हमारी सब्जी। सिंधियों को तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है कि ये कौन सी सब्जी है, बट जो नॉन सिंधी है उन्हें मैं बता दूं, ये है कमल ककड़ी यानी कि बीह की सब्जी, जिसे बहुत से लोग लोटसस्टम के नाम से भी जानते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस होती है। सबसे अच्छी बात है ये रिच इन फाइबर होती है और वेट लॉस के लिए ना बहुत ही बढ़िया सब्जी है। अगर आप वेट लॉस के लिए कोई सब्जी ढूंढ रहे हो तो आप इसे बॉईल करके आराम से खा सकते हो। ये बहुत अच्छा ऑप्शन है वेट लॉस के लिए। तो चलो रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है कुकर, इसमें डालूंगी एक करछी भर के ऑयल। ऑयल को हम बढ़िया से गर्म होने देंगे। ये देखो, तेल बढ़िया से गर्म हो चुका है। अब इसमें डालूंगी एक छोटा चम्मच जीरा और दो तेज पत्ते। जीरे को बढ़िया से हमें क्रैकल होने तक पकने देना है। गैस की फ्लेम कर देनी है मीडियम हाई। जीरा बढ़िया से गोल्डन हो चुका है तो इसमें डाल रही हूँ तीन बड़े प्याज, जिसको मैंने पतले लंबे स्लाइसेस में काटा है। अब प्याज को कंटिन्यूअसली चलाते हुए हमें पकाना है मीडियम हाई फ्लेम पे। और यहाँ पे प्याज को हमें ब्राउन नहीं करना, सिर्फ इसका कलर हल्का सा चेंज होने तक इसे कुक करना है। जब तक प्याज पकता है मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैंने कमल ककड़ी यानी कि बीह लोटसस्टम की कटिंग कैसे करी है। ये देखो, यहाँ पे मैंने दो बड़े बड़े बीह लिए थे, जिसको मैंने बढ़िया से पीलर से पील कर लिया। उसके बाद इस तरीके से डेढ़ इंच के पीसेस में काटा है। आलू को भी इस तरीके से मीडियम पीसेस में काटा है। आप देख सकते हो ये जो कमल ककड़ी मैंने यूज़ करी है ये बिल्कुल क्लीन है, तो इसे मैंने सिंपली धोया और अब यूज़ कर रही हूँ। अगर कमल ककड़ी जो आप ले रहे हो उसमें बहुत ज़्यादा मिट्टी हो तो फिर उसे आपको क्लीन करना पड़ेगा। वो क्लीनिंग कैसे करनी है आगे बताती हूँ रेसिपी बनाते बनाते। ये देखो, प्याज का कलर चेंज हो चुका है ना, बस इतना ही प्याज को हमें पकाना है। इससे ज़्यादा प्याज की कुकिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है, वरना कमल ककड़ी हमारी नहीं गलने वाली। इस बात का खास ध्यान रखें। अब यहाँ पे मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो चम्मच क्रश की हुई अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। यहाँ पे एक गांठ मैंने लहसुन की ली थी, एक इंच का टुकड़ा अदरक का और तीन चार हरी मिर्च। तीनों को अदरक कूटने वाले में क्रश करके इसमें ऐड करा है। इसे हमने पकाना है थर्टी सेकेंड्स के लिए लो फ्लेम पे। अब इसमें मैंने ऐड कर दिया एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब देखना सब्जी का क्या कलर आएगा बिना प्याज को पकाए हुए। साथ ही यहाँ पे डाल दिया एक बड़ा रफली कटा हुआ टमाटर, छोटे लोगे तो दो डाल देना। आधा ग्लास पानी डाला, जो रेगुलर साइज़ का ग्लास होता है ना जिससे हम पानी पीते हैं, उसी ग्लास से आधा ग्लास यहाँ पे मैंने अभी पानी इसमें ऐड करा है। ये देखो, अब इसमें जाएंगे मसाले। तो सबसे पहले हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, जो रेगुलर साइज़ का चम्मच होता है जिससे हम चावल खाते हैं, उस साइज़ के चम्मच से मैंने धनिया पाउडर ऐड करा है। साथ ही डाल दिया एक चम्मच गरम मसाले का पाउडर। इसी के साथ जाएगी एक चम्मच कस्तूरी मेथी। देखो बहुत इजी है दोस्तों इसे बनाना, ज़्यादा लंबा चौड़ा प्रोसेस मैं नहीं बता रही आपको। अब इसमें डाल रही हूँ धुले हुए आलू और बेह। अभी जो ये बेह मैं यूज़ कर रही हूँ ना, ये बहुत जल्दी गलने वाले हैं, इसीलिए मैं आलू इसके साथ ही डाल रही हूँ। कभी कभी बेह आते हैं जो टाइम लेते हैं गलने में, उस टाइम पे आप क्या करोगे, सिर्फ बेह डालना, दो तीन सीटी बेह को लगा देना, उसके बाद आलू ऐड करके और दो तीन विसल्स लगवाना। तो बट यहाँ पे जो मैं बेह यूज़ कर रही हूँ ये जल्दी गलने वाले हैं, तो आलू और बेह मैंने साथ में ही डाले। अब कुकर का ढक्कन बंद करा, हाई फ्लेम पे दो विसल्स लगवाऊंगी, फिर सब्जी को 10 मिनट के लिए रख दूंगी लो फ्लेम पे और हमारी सब्जी बन के डन है। ये देखो, देख सकते हो सब्जी में बढ़िया से विसल्स लग चुकी हैं, बेह बढ़िया से गल चुके हैं और आलू भी देखो यहाँ पे टूटे नहीं हैं। तो बस यही ट्रिक है कि आलू बेह दोनों प्रॉपर रहने चाहिए। अब इस तरीके के पलटे से ना हमें इसे ऐसे चलाना है दो चार बार, ताकि जो प्याज टमाटर है ना वो अच्छे से सब्जी के साथ मिक्स हो जाए और उसकी ग्रेवी सी बन जाए। ये देखो इस तरीके से। अभी सब्जी बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आधा ग्लास पानी मैं यहाँ पे और ऐड कर रही हूँ। अब देखो कंसिस्टेंसी, और जो प्याज टमाटर था वो भी बढ़िया से गल के यहाँ पे उसकी ग्रेवी बन गई है। तो थी ना कितनी आसान इस सब्जी को बनाना, ना ज़्यादा मेहनत ना ज़्यादा खर्चा। घर में उपलब्ध सामान से आप ये टेस्टी डिलीशियस सब्जी बना सकते हो और खाने में इतनी टेस्टी है कि जो एक बार खाएगा वो बार बार बनाएगा। तो दोस्तों आपको हमारी ये सिंधी रेसिपी कैसी लगी कमेंट में लिख के ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं कल एक और टेस्टी डिलीशियस रेसिपी के साथ। तब तक के लिए खाते रहिए और मुस्कुराते रहिए। और हाँ दोस्तों, हमारे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम हैंडल को फॉलो करना ना भूलें। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ रही है। चलो गुड बाय।